तो हे गाइस, आपका स्वागत है Digital Arena की एक और न्यू वीडियो में। गाइस, आज की इस Bluehost hosting की सीरीज़ में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप SSL certificate आप फ्री ऑफ कॉस्ट में इंस्टॉल कर सकते हो, वो भी वन क्लिक से। तो ये वीडियो बहुत ही कमाल की होने वाली है, क्योंकि हमने लास्ट कुछ वीडियो में हमने जाना था कि कैसे आप वेब होस्टिंग बाय कर सकते हो Bluehost hosting से, और सेकंड वीडियो में हमने बात किया था कि कैसे आप वर्डप्रेस इंस्टॉल कर सकते हो अपनी Bluehost की वेबसाइट में। तो ये थर्ड पार्ट है जहाँ पे हम बात करने वाले हैं कैसे आप SSL certificate install कर सकते हो अपनी वेबसाइट में, पर्सनल वेबसाइट या बिजनेस वेबसाइट, क्योंकि SSL certificate होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपके लिए। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे यूट्यूब के पास भी खुद का SSL certificate है कि जैसे आप देख सकते हो लिखा है कनेक्शन is secure. तो ये जो होता है यहाँ पे आपका जो SSL certificate, अगर आपके इसमें नहीं होगा तो जो अटैकर होते हैं या फिर जो हैकर होते हैं वो आपका पासवर्ड या क्रेडिट कार्ड नंबर वहाँ से चोरी कर सकते हैं, क्योंकि वो एंड टू एंड इंक्रिप्शन नहीं होता है। तो अगर आपके पास SSL certificate है तो वहाँ पे इंक्रिप्शन होता है, तो आपका पासवर्ड इंक्रिप्ट हो जाता है, तो वो नॉर्मल फॉर्म में नहीं रहता है। जैसे वन टू थ्री है तो उसका कुछ कोड बन जाता है SSL certificate के साथ। तो अगर आपका HTTP है तो वहाँ पे आपका जो नॉर्मल जो आपका पासवर्ड होगा वैसे का वैसे ही रहेगा। तो इसलिए आपके लिए जो SSL certificate है बहुत ही ज़्यादा नीडेड है आज की डेट में, क्योंकि जितनी ज़्यादा वेबसाइट बन रही है आज के डेट पे उतने ही ज़्यादा हैकर और स्पैमर अटैकर लोग आ रहे हैं। तो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलने वाला है। तो मैं आपको जैसे दिखा देता हूँ जो हमारी वेबसाइट थी जो हमने Bluehost में होस्ट की थी, तो आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है नॉट सिक्योर। तो क्रोम भी यहाँ पे बोल रहा है कि your connection to this site is not secure, तो you should not enter any sensitive sensitive information on this site, for example password और क्रेडिट कार्ड। तो गूगल क्रोम भी खुद यहाँ पे बता रहा है कि आपको uh, इस HTTP website में आपको अपना पासवर्ड या क्रेडिट कार्ड नहीं डालना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आपका डाटा स्टोलन हो सकता है। तो इसके लिए आपको HTTPS होना ज़रूरी है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप HTTPS यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में। अगर आपने अभी तक के Bluehost hosting से अपनी होस्टिंग नहीं खरीदी है तो आप ज़रूर खरीदीजिए। तो आपको सिंपली हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है और यहाँ पे आपको पहली लिंक मिलेगी Bluehost की, यहाँ पे आपको इसे क्लिक कर लेना है। तो Bluehost hosting के साथ आपको यहाँ पे डोमेन फ्री मिलता है, SSL certificate free मिलता है जो कि मैं आपको शो करने वाला हूँ, और आपको क्लाउडफ्लेयर का CDN भी फ्री मिलता है और वन क्लिक वर्डप्रेस इंस्टॉल मिलता है जो कि हमने याली वीडियो में बात की थी। तो अगर आप उसे देखना है तो आप उसे देख सकते हो। और यहाँ पे आपको ट्वेंटी फोर सेवन का सपोर्ट मिलता है चैट के थ्रू और कॉल के थ्रू। तो अगर आपने अभी तक के बाय नहीं किया तो पहली लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप बाय कर लीजिए। तो चलिए हम बढ़ते हैं अपने SSL install में। तो गाइस मेरा नाम है शुभम और आप देख रहे हैं Digital Arena. तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो आपने Bluehost hosting आपने खरीद ली होगी क्योंकि one of the best best hosting है। तो आपको सबसे पहले यहाँ पे जाना है Bluehost पे और आपको यहाँ पे अपना लॉगिन कर लेना है। होस्टिंग डॉट इन पे आप चले जाइए। तो यहाँ से मैं लॉगिन कर लेता हूँ अपनी वेबसाइट को सबसे पहले। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नॉट Secure का ऑप्शन है और HTTPS भी नहीं है। अगर मैं यहाँ पे आपको शो करूँ तो आप देख सकते हो एच टी टी पी ही है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या करना है कि आपको आपकी जो वेबसाइट यहाँ पे होगी तो यहाँ पे आपको माई साइट पे जाना है। माई साइट पे जाने के बाद आपको यहाँ पे मैनेज साइट पे जाना है। मैनेज साइट में आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, मार्केटिंग सेंटर का, यूज़र बैकअप, अगर आपको बैकअप चाहिए तो आप यहीं से भी ले सकते हो। तो यहाँ से आप हर चीज़ पढ़ के देख सकते हो। परफॉर्मेंस आप देख सकते हो यहाँ पे आपकी वेबसाइट का क्या परफॉर्मेंस चल रहा है। और आपको यहाँ पे जाना है सबसे पहले सिक्योरिटी में। सिक्योरिटी में आप देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा है SSL certificate let's encrypt. तो यहाँ पे आपको सबसे पहले यहाँ पे जाके आपको इसको ऑन कर देना है। तो जैसे ही आप इसे ऑन करोगे तो आपकी वेबसाइट में SSL certificate install हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको पूरे ऑप्शन मिलते हैं प्लगइन्स के, तो अगर आपको किसी को इंस्टॉल करना है या किसी को ऑफ करना है तो आप कर सकते हो। तो यहाँ पे आपकी वेबसाइट का यूआरएल आ जाएगा। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे जो हमारा सिक्योरिटी में SSL इंस्टॉल है आपका इसे टिक ऑन होना चाहिए। अब हम इसे रीलोड करके देखते हैं कि हमारी वेबसाइट में SSL certificate install हुआ है कि नहीं। तो इसे हम रीलोड कर लेते हैं सबसे पहले और हम इसे डबल से क्लिक कर लेते हैं। तो इसे थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा आपको, एक से दो मिनट। तो हम रुक जाते हैं। तो एक से दो मिनट रुकने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे SSL इंस्टॉल हो चुका है और आप देख सकते हो यहाँ लिखा है कनेक्शन इज Secure और यहाँ पे भी लिखा हुआ your information for example password और credit card is private when it send to this site. तो यहाँ पे आपका कोई भी डेटा कहीं लीक नहीं होने वाला है। तो हमने सक्सेसफुल यहाँ इंस्टॉल कर लिया है। अगर आपकी वेबसाइट में अभी तक के SSL certificate नहीं आ रहा है आप इसे ऑन करने के बाद भी, तो आपको क्या करना है, यहाँ एडवांस ऑप्शन में जाना है। यहाँ पे आपको सबसे पहले, और मैं आपको इसका वर्डप्रेस भी खोल के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे कहीं पे भी आपको कोई दिक्कत आने वाली नहीं है कि बस आपकी एक ही वेबसाइट में है। तो आपका पूरा डैशबोर्ड में यहाँ पे रहने वाला है। तो आप जैसे देख सकते हो यहाँ पे कि हमारा जो वर्डप्रेस का जो डैशबोर्ड है यहाँ पे भी खुल चुका है और यहाँ पे भी जो हमारा SSL certificate है एकदम प्रॉपर एक्टिव है। तो अगर आपकी वेबसाइट में अभी तक SSL नहीं आ रहा है तो आपको यहाँ पे एडवांस ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे SSL टाइप करना है एकदम ऊपर में सर्च ऑप्शन में, और यहाँ पे आपको मैनेज SSL certificate में जाना है।
और यहाँ पे आपका जो भी डोमेन नेम है, जैसे कि मेरा ये है, तो यहाँ पे ऑटो फिल बाय डोमेन लिखना है और यहाँ पे आपको सिंपली इंस्टॉल certificate में कर देना है। तो इसके बाद आपको कोई भी दिक्कत आने वाली नहीं है। तो आपका जो ब्लॉग है वहाँ पे आपका SSL certificate इंस्टॉल हो जाएगा। तो मैंने आपको दो तरीके बता दिया हूँ कि आपको किस तरीके से SSL इंस्टॉल करना है। तो बहुत ही ईजी है गाइस, आपकी वेबसाइट में SSL इंस्टॉल ज़रूर होना चाहिए और आप कोई भी वेबसाइट है तो उसमें आप SSL इंस्टॉल ज़रूर कीजिए। और Bluehost होस्टिंग आपके लिए बहुत ही ईजी कर देती है ये सब काम। तो आप जल्दी ही आज ही Bluehost होस्टिंग खरीदिए और अपनी वेबसाइट को एकदम सक्सेसफुल और सेफली रन कीजिए। तो अगर आपके पास Bluehost की होस्टिंग नहीं है तो मैं आपको एक और तरीका बता देता हूँ जहाँ से आप फ्री में SSL certificate इंस्टॉल कर सकते हो। तो आपको सबसे पहले यहाँ पे गूगल में जाना है और आपको SSL for free यहाँ पे आपको लिखना है और यहाँ पे आप देख सकते हो जो पहली वेबसाइट होगी यहाँ पे आप जाके आप कोई भी आपका डोमेन है यहाँ पे आप डाल सकते हो। तो जैसे मैं यहाँ डाल देता हूँ गो फेबुलस, तो यहाँ पे हमने इसे क्रिएट कर दिए और यहाँ पे बस आपको ईमेल पासवर्ड डालना है और आपको यहाँ पे रजिस्टर कर लेना है। तो बस यहाँ पे आपको कोई भी आपका जो SSL certificate आपको इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पे आप जा सकते हो और यहाँ से आप जनरेट कर सकते हो। बट मैं सजेस्ट करूँगा यहाँ पे आपको बहुत सारा मेथड लगेगा यूज़ करने के लिए, तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि Bluehost ही होस्टिंग आप यूज़ कीजिए। वहाँ पे आपको यहाँ पे सिर्फ आपको 90 डेज़ का सर्टिफिकेट मिलता है। वहाँ पे आपको जितने भी आपके दिन या आपकी जब तक कि आपके डोमेन वहाँ पे रहेगा और आपकी होस्टिंग वहाँ पे रहेगी तब तक कि आपको free domain S S free S S L certificate आपको रहेगा। तो आपको कोई टेंशन लेने की बात नहीं है वहाँ पे। तो इसलिए मैं सर्च करूँगा कि आप Bluehost होस्टिंग ही बाय कीजिए। यहाँ पे आपको बहुत सारा काम करना पड़ेगा, आपको सी पैनल में जाके वहाँ पे आपको कुछ कोड डालने पड़ेंगे तब जाके आपका ये सब होगा। तो जैसे कि मैं आप दिखा देता हूँ कि जैसे आप यहाँ पे जो भी आपका डोमेन नेम डालोगे तो यहाँ पे बस आपको 90 डेज़ का मिलेगा और यहाँ पे जो आपका फ्री मेथड है उसमें आप देख सकते हो कि यहाँ पे इतने सारे ऑप्शन नहीं मिलेंगे, बट आपको जो Bluehost होस्टिंग में रहता है आपको पूरे फीचर मिलते हैं। तो हम और नेक्स्ट में जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे वेरिफिकेशन के लिए बोलेगा, तो आपको ये सब कोड होते हैं आपको ये डालना पड़ेगा। फिर फाइनलाइज करने में टाइम ये वेरीफाई करेंगे और तब जाके आपका इंस्टॉल होगा। तो ये थोड़ा सा लॉन्ग प्रोसेस है, बट आप Bluehost के थ्रू जाते हो तो आपको बहुत ही ईजीली आपको जो आपका होस्टिंग है आपको मिल जाता है। तो इसलिए आज ही आप अपनी जो वेबसाइट है वहाँ पे जाइए और आप देख सकते हो recommended by WordPress dot org since two thousand five. तो 2005 से वर्डप्रेस इसे रिकमेंड कर रहा है कि आप Bluehost होस्टिंग को बाय कीजिए। तो आप ज़रूर इसे बाय कीजिए क्योंकि वर्डप्रेस आप जानते हो कितनी बड़ी वेबसाइट है और आप यहाँ पे पूरे आप इसे के प्लान आप जान सकते हो यहाँ से।
तो गाइज़ अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो ज़रूर लाइक कीजिए और आपका कोई भी क्वेरी है तो मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में, मैं उसे सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। तो गाइज़ thanks for watching.